दोस्तों अगर आप भी यशस्वी JAISWAL और MS Dhoni को बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों यशस्वी JAISWAL की बल्लेबाजी का फैन तो पूरा ऑस्ट्रेलिया हो चुका है और अब ऑस्ट्रेलिया के एक एक दिग्गज मैक्सवेल से लेकर पैट कमिंस, यहां तक कि पॉन्टिंग से लेकर ब्रेटली ने क्या कहा, हर किसी के बयान का वीडियो आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है, यशस्वी JAISWAL, रिंकू सिंह और shubmangill में बेहतर कौन है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों क्रिकेट की दुनिया में खिलाड़ी तो बहुत आते हैं, लेकिन जिसका नाम बन जाए और जिसका काम भी बेहतर हो, ऐसे दोनों खूबियों वाले खिलाड़ी बहुत कम मिलते हैं। लेकिन उनमें से एक ऐसा बल्लेबाज है, एक ऐसा वीर धरोहर है जिसका नाम फिलहाल हर किसी की जबान पर है, वो भी हर एक फॉर्मेट में। देखिए, भारत और इंग्लैंड की टीम के बीच में जो चल रही है टेस्ट सीरीज, उसका पहला मुकाबला राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम यानी कि हैदराबाद के मैदान में आज से शुरू हो चुका है। इंग्लैंड की टीम की तरफ से दोस्तों टीम की कमान को संभाल रहे हैं बेन स्टोक्स, जिन्होंने टॉस जीतते ही इस मैदान में पहले बल्लेबाजी चुनी। बल्लेबाजी तो चुनी, लेकिन शायद वो इस बात को भूल गए थे कि भारतीय गेंदबाज तैयार होंगे, होशियार होंगे। और आते ही दोस्तों गेंदबाजों का हमने प्रदर्शन भी देखा, वो भी जोरदार तरीके से। दोस्तों गेंदबाजी की बात है तो आपको बता दें कि सबसे ज्यादा प्रभावशाली गेंदबाजी ना हमारे ऑलराउंडर्स ने कराई, रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा ने, जिनके नाम 3-3 विकेट भी रहे। जहां अश्विन ने डकेट और क्रॉली को आउट किया 35 और 20 पर, तो जड्डू भी ओली पॉप व रूट को निपटा चुके थे 29 और 1 पर। और दोस्तों इतना नहीं, बुमराह ने भी बेन स्टोक्स को 70 पर आउट किया, बस वही सबसे बड़ी पारी थी। और दोस्तों अक्षर पटेल भी 37 रन पर बेयरस्टो को आउट कर गए थे। 246 पर यह पूरी टीम सिमट गई थी। लेकिन इंटरेस्टिंग पार्ट यह है कि जब हमारी बल्लेबाजी आई तो रोहित के 24 रन पर आउट होने के बावजूद भी एक ऐसा खिलाड़ी था जिसने अकेले पूरी टीम के रन कवर कर दिए। ये और कोई नहीं बल्कि यशस्वी JAISWAL है। दोस्तों JAISWAL का strike rate throughout the inning 110 से ज्यादा था। 9 चौके उन्होंने लगाए, 3 छक्के उन्होंने ठोके और 70 गेंदों में ही पूरे 76 रन की ताबड़तोड़ पारी खेल डाली। इसी पारी के दम पर दोस्तों पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत का स्कोर लगभग 150 के करीब पहुंच चुका है। और JAISWAL की इस पारी ने तो वाकई में सबका दिल जीत लिया। 76 रन वो भी अकेले लगाना दर्शा रहा है कि दोस्तों यशस्वी JAISWAL आगे चलकर कितना बड़ा करने वाले हैं हर एक फॉर्मेट में। लेकिन फिलहाल तो उनकी बल्लेबाजी के कसीदे पढ़ते हुए ऑस्ट्रेलियाई दिग्गजों और खिलाड़ियों ने भी अपना बयान दे दिया है। किसने क्या कहा चलिए आपको बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि ग्लेन मैक्सवेल ने कहा, लगता है कि यशस्वी JAISWAL तो ये भूल चुके हैं कि टेस्ट, T20 या वनडे कोई फॉर्मेट्स भी होते हैं। वो जब भी मैदान में आते हैं बस तूफानी अंदाज में खेलते हैं और मैं भी उनका फैन हो गया हूं। इतनी कम उम्र में इतनी काबिलियत रखना और इंग्लैंड जैसी टीम को पीटना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। यशस्वी JAISWAL, आपकी पारी के लिए आपको बहुत बहुत बधाई। उम्मीद है आप ऐसे ही चमकते रहें आगे। वहीं दोस्तों डेविड वार्नर ने भी कहा, यशस्वी JAISWAL, मैं तो आपको आईपीएल से देख रहा हूं। आप एक वो खिलाड़ी हैं जो कोई छोटी रेस का घोड़ा नहीं है, बल्कि आप तो बहुत लंबा दौड़ने वाले हैं और ऐसी बढ़िया इनिंग्स खेलेंगे तभी तो दुनिया आपको पहचानेगी। इंग्लैंड के खिलाफ आपकी इतनी शानदार पारी की उम्मीदें नहीं थी, लेकिन आपने उम्मीदों से बेहतर ही करके दिखा दिया। बहुत बढ़िया, बहुत खूब, ऐसे ही आगे चमकते रहिए। दोस्तों पैट कमिंस का भी कहना था, यशस्वी JAISWAL आप एक खिलाड़ी नहीं बल्कि हीरा हैं, वो हीरा जो भारतीय क्रिकेट टीम के लिए आगे चलकर सलामी जोड़ी को और सुनहरा बनाएगा अपनी चमक से। आपकी बल्लेबाजी में वो ताकत है, वो जज्बा है जो हर एक युवा को लाना चाहिए बेहतर से बेहतर बनने के लिए। आप दिन पर दिन बहुत अच्छे हो चुके हैं और उम्मीद है आप ऐसे ही खुश रहें और आगे बढ़ते रहें। इतना नहीं दोस्तों, पॉन्टिंग और ब्रेटली जैसे खिलाड़ियों ने भी लिखा JAISWAL के लिए, आज JAISWAL की पारी देखी, वाकई में लगा कि युवा खिलाड़ी को अगर खेलना चाहिए तो केवल इसी खिलाड़ी की तरह। JAISWAL आपको पता भी नहीं, लेकिन आप दुनिया भर के खिलाड़ियों के लिए प्रेरणा बन चुके हैं। उम्मीद है आप जैसा खिलाड़ी भारतीय क्रिकेट टीम के लिए ऐसा ही प्रदर्शन करता रहे। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया हो या भारत, या भारत हो या पाकिस्तान, हर जगह JAISWAL की तारीफ हो रही है और हो भी क्यों ना।
दोस्तों, इंग्लैंड के खिलाफ भारतीय टीम के तूफानी प्रदर्शन को देखकर पाकिस्तान के दिग्गज भी रह गए दंग। कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आप भी रह जाएंगे हैरान। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए पहले टेस्ट के पहले दिन भारतीय टीम का तूफानी प्रदर्शन देखने को मिला है, जिसको देखकर पाकिस्तान के दिग्गजों का बयान सामने आया। इस दौरान वसीम अकरम, इंजमाम उल हक से लेकर शोएब अख्तर, शाहिद अफरीदी ने एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपको भी अपने कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार भारतीय टीम के शानदार प्रदर्शन को देखकर पाकिस्तान के दिग्गजों ने क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, अश्विन, जडेजा, बुमराह और अक्षर पटेल में कौन खतरनाक गेंदबाज है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए हैदराबाद के मैदान पर पहले टेस्ट के मैच के पहले दिन इंग्लैंड की टीम को बैकफुट पर डालने का काम किया है भारतीय टीम ने। इस बीच भारतीय टीम ने पहले गेंदबाजी करते हुए इंग्लैंड को 246 रनों पर ऑल आउट किया और इसका पीछा करते हुए पहले दिन की समाप्ति तक 119 रन एक विकेट के नुकसान पर बना दिए हैं और अभी भी 127 रन से भारतीय टीम पीछे है। ऐसे में भारतीय टीम के शानदार प्रदर्शन को देखकर हर कोई भारतीय खिलाड़ियों की तारीफ कर रहा है। इस बीच पाकिस्तान के दिग्गजों ने भारत की तारीफ करते हुए दिल जीत लेने वाला बयान दिया, जिसमें वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से रविंद्र जडेजा और अश्विन का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला है। दोनों ने जिस तरीके से शानदार गेंदबाजी करते हुए सभी को प्रभावित किया, वो दर्शाता है कि भारतीय टीम जीतने के उद्देश्य से मैदान पर उतरी है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन ने जिस तरीके से शानदार गेंदबाजी की, उसके तो चलते भारतीय टीम का इस मैच में जीतना कंफर्म माना जा रहा है, क्योंकि अगर इन दोनों गेंदबाजों ने अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह के साथ मिलकर आगे भी इसी तरीके से शानदार गेंदबाजी की तो शायद भारतीय टीम इस मैच को अपने नाम कर लेगी, क्योंकि इन चारों गेंदबाजों के पास भारतीय टीम को मैच जीताने की बड़ी काबिलियत मौजूद है। तो वहीं इंजमाम उल हक ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच के अंदर भारतीय टीम की तरफ से सभी खिलाड़ियों का बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला है। भारतीय टीम की तरफ से रविचंद्रन अश्विन और रविंद्र जडेजा दोनों ने लगातार विकेट पर विकेट निकालकर महत्वपूर्ण विकेट निकाले और मैच को पूरी तरीके से भारत के नाम किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह ने शानदार गेंदबाजी करते हुए टीम को बैकफुट पर डालने का काम किया है और मैच को भारत के पक्ष में डाल दिया। इतना ही नहीं, भारतीय टीम के लिए यशस्वी JAISWAL ने भी शानदार प्रदर्शन किया, जो कि दर्शाता है कि भारतीय टीम इस मैच में इंग्लैंड के खिलाफ जीतने के लिए कुछ भी कर सकती है। तो वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच के अंदर भारतीय टीम के गेंदबाजों की शानदार गेंदबाजी देखने को मिली है, तो वहीं बल्लेबाजों का भी बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला। और इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था, जो कि गलत साबित हुआ, क्योंकि इस मैच के अंदर भारतीय टीम ने जिस तरीके से शानदार गेंदबाजी करते हुए पूरी तरीके से भारत को मजबूती प्रदान की है, वो दर्शाता है कि भारतीय टीम इस मैच के अंदर काफी ज्यादा मजबूती के साथ जीत दर्ज करने के लिए मैदान पर उतरी है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन तो शानदार गेंदबाजी कर रहे हैं, लेकिन यशस्वी JAISWAL ने भी सभी को प्रभावित किया और ऐसे में अब भारतीय टीम का इनके नाम पर जीतना कंफर्म लग रहा है। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन दोनों का शानदार प्रदर्शन देखने को मिला है। दोनों ने बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए मैच को भारत के पक्ष में लाकर खड़ा किया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के लिए रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन की शानदार गेंदबाजी के अलावा अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह का बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला। साथ में बल्लेबाज यशस्वी JAISWAL ने भी अच्छी बल्लेबाजी की, क्योंकि अगर यशस्वी JAISWAL अच्छी बल्लेबाजी नहीं करते तो शायद भारतीय टीम इतनी मजबूत स्थिति के साथ मैदान पर पहले दिन कायम नहीं रहती। ऐसे में भारतीय टीम की तरफ से इन खिलाड़ियों के बेहतर प्रदर्शन के चलते ही भारत मजबूती कायम कर चुका। दोस्तों, भारतीय टीम की शानदार गेंदबाजी और बल्लेबाजी को देखकर भारतीय दिग्गजों ने दिया दिल जीत लेने वाला बयान। जी हां दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच के पहले दिन भारतीय टीम का तूफानी प्रदर्शन देखने को मिला है, जिसको देखकर भारतीय दिग्गज खुश हो गए। इस बीच सुनील गावस्कर, कपिल देव से लेकर वीरेंद्र सहवाग, गौतम गंभीर ने एक ऐसा बयान दिया जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। तो आखिरकार भारतीय टीम के शानदार प्रदर्शन को देखकर भारतीय दिग्गजों ने क्या कहा, ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है इस मैच में आज के दिन किस खिलाड़ी का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन भारतीय टीम की तरफ से देखने को मिला, कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच हैदराबाद के मैदान पर पहला टेस्ट मैच खेला गया, जहां पर इस मैच में भारतीय टीम ने टॉस हारकर पहले गेंदबाजी करते हुए इंग्लैंड को 246 रनों पर ऑल आउट किया, जहां बेन स्टोक्स ने सर्वाधिक 70 रन बनाए थे, तो वहीं जडेजा और अश्विन ने 3-3 विकेट लिए, वहीं बुमराह और अक्षर पटेल ने 2-2 विकेट हासिल किए। हालांकि इसका पीछा करने उतरी भारतीय टीम ने 119 रन 1 विकेट के नुकसान पर बनाए थे, जहां पर यशस्वी JAISWAL ने अंत तक 76 रनों का नाबाद योगदान दिया। और ऐसे में भारतीय टीम की बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी को देखकर भारतीय दिग्गजों ने बड़ा बयान दिया, जिसमें सुनील गावस्कर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम की तरफ से इस मैच में सभी खिलाड़ियों का बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला है। भारतीय टीम की तरफ से रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन ने तो शानदार गेंदबाजी की, साथ ही में अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह का भी बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिला। जिस तरीके से दोनों ने शानदार गेंदबाजी करते हुए अश्विन और जडेजा का साथ दिया, उसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इंग्लैंड की टीम के खिलाफ अब चारों गेंदबाजों ने शानदार गेंदबाजी की, साथ में बल्लेबाज यशस्वी JAISWAL ने भी सभी को प्रभावित किया। उन्होंने बता दिया कि कैसी भारतीय टीम इस मैच को अपने नाम करने के लिए पहले ही दिन एक कदम आगे बढ़ा चुकी है, जिसको देखकर मैं काफी ज्यादा खुश हूं। तो वहीं गौतम गंभीर ने बयान देते हुए कहा कि इस मैच में भारतीय टीम की तरफ से गेंदबाजी काफी ज्यादा बेहतरीन रही है। इंग्लैंड की टीम ने सोच समझकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था, लेकिन जिस तरीके से रविंद्र जडेजा और रविचंद्रन अश्विन ने शानदार गेंदबाजी करते हुए विकेट पर विकेट निकालकर विरोधी टीम के ऊपर दबाव पैदा किया, वो वास्तव में काबिल तारीफ है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि इस मैच में इन दोनों की गेंदबाजी के साथ अक्षर पटेल और जसप्रीत बुमराह ने भी दोनों गेंदबाजों का बेहतर साथ दिया और महत्वपूर्ण विकेट निकालने के साथ भारतीय टीम को मजबूती दिलाने का काम किया है। ऐसे में मेरे लिए इस मैच में भारतीय टीम के अब तक के शानदार प्रदर्शन के लिए भारतीय टीम के चारों गेंदबाज सबसे खतरनाक खिलाड़ी दिखाई दिए हैं।